नमस्कार, खोलेंगे दुनिया के राज, Raaznama Duniyan के साथ मैं प्रिया। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर लॉ एंड ऑर्डर मामलों की पार्लियामेंट्री कमेटी आज मीटिंग करेगी। इस मीटिंग में यूसीसी पर ड्राफ्ट तैयार कर रहे लॉ कमीशन को भी बुलाया गया। मीटिंग की अध्यक्षता भाजपा के राज्यसभा सांसद सुशील मोदी करेंगे, जिसमें इकतीस सांसद और कमेटी के सभी मेंबर्स शामिल होंगे। सभी से यूसीसी पर राय मांगी जाएगी और उन पर विचार होगा। इस बैठक से दो दिन पहले राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने यूसीसी पर बहस को थॉटलेस एक्सरसाइज करार दिया। उन्होंने पूछा, यूसीसी के तहत क्या यूनिफॉर्म करने की कोशिश हो रही है? अनुच्छेद तेईस के तहत परंपरा ही कानून है। सरकार को बताना चाहिए कि क्या सिर्फ हिंदुओं पर लागू होने वाला एचयूएफ हटा दिया जाएगा? सरकार को यह स्पष्ट करना चाहिए कि आखिर सरकार क्या समान करने की कोशिश कर रही है। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने यूसीसी के एग्जीक्यूशन पर सवाल उठाने पर कपिल सिब्बल और कांग्रेस पर निशाना साधा। उन्होंने एक न्यूज एजेंसी से बात करते हुए कहा, समय की मांग है सभी पार्टियां एकजुट होकर इसे कानूनी जामा पहनाएं। सुप्रीम कोर्ट ने भी पांच बार अलग-अलग फैसलों को यूसीसी को लाने की बात कही। सिब्बल अल्पसंख्यकों के लिए किए गए विकास कार्यों को भूल गए हैं। मोदी सरकार जितना काम किसी ने नहीं किया। मुझे लगता है कि यूसीसी के लिए सभी दलों के नेता समर्थन करेंगे। यूसीसी पर छिड़ी बहस के बीच केंद्र सरकार ने 20 जुलाई से मानसून सत्र बुलाने की घोषणा कर दी है, जो 11 अगस्त तक चलेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने 27 जून को भोपाल में भाजपा के 10 लाख बूथ कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए देश भर में यूनिफॉर्म सिविल कोड जल्द लागू करने की वकालत की थी। पीएम ने कहा, यूनिफॉर्म सिविल कोड पर लोगों को भड़काया जा रहा है। एक घर दो कानूनों से नहीं चल सकता। बीजेपी ये भ्रम दूर करेगी।
ऐसे ही बने रहिए Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।